सब्सक्राइब कीजिए परितोष टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन के तबाईए लेटेस्ट टेक्निलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं नाम परितोष है और आप देख रहे हैं परितोष टेक्निकल तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तो आज हम इस वीडियो में unboxing करेंगे ये cordless phone जो की आता है penasonic की तरब से और दोस्तो ये single line phone है और करेंगे इसकी unboxing और देखिने की box content में हमें क्या मिलता है और देंगे इसका full review जी हां तो दोस्तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें और दोस्तो बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको आने वाले notification टैमनी मिल जाए दोस्तो ऐसे तो हम लोग सभी आज के दिन में mobile phones यूज करते हैं लेकिन दोस्तो जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे घर और हमारे office में भी एक line line होना बहुत जरूरी है और यह आता है penasonic के तरब से जो कि एक cordless phone है जी हां तो दोस्तो इस टैलिस phone है और करते हैं इसकी unboxing जी हां दोस्तो तो दोस्तो यह है penasonic की तरब से wireless cordless phone जो कि penasonic आप यहां देख सकते हैं यहां लिखा हुआ है और यहां जो इ ब्लैक और वाइट और दोस्तो हमारे पास से ब्लैक कलर तो करेंगे हम इसकी unboxing अगर यहां बैक में अगर आप देखें तो यहां पर इसके कुछ इस स्पेसिफिकेशन आपको मिल जाएंगे जैसे कि यहां पर आपको 2.4 GHz Frequency, Hoping Spread और Equalizer, Customized Sound System भी आपको यहां मिल जाता है Power Backup, Operation भी आपको यहां मिल जाता है, Incoming Calls, Bearings, 100 Names and Number, Phone Book, Caller ID with 50 Station Call Log और Wall Mountable Base Unit तो आप इसे Wall Mount भी कर सकते हैं Battery Life Up To 10 Hours, Talk Time 6 Days, Stand By, Rechargeable Battery AAA तो दोस्तों यहां पर हमें पका AAA बैटरी मिलेगा बॉक्स के अंदर में, तो चलिए कर लेते हैं इसे Unboxing और देखते हैं कि बॉक्स कॉंटेंट में हमें क्या मिलता है दोस्तों जी हां, तो यहां से मैंने बॉक्स काट लिया है, तो चलिए इसे हम Open कर लेते हैं और देखते हैं दोस्तों की बॉक्स कॉंटेंट में हमें क्या मिलता है, तो दोस्तों यहां पर सबसे पहले हमें मिल जाता है हमारा Panasonic का Caudless Phone और यह wireless Caudless Phone है आप देख सकते हैं, यह first impression दोस्तों मेरे को बहुत ही अच्छा लग रहा है यह फोन, यहां पर जो जो क्वाटी कीपड है दोस्तों, बहुत ही सॉफ्ट क्वाटी कीपड है और तो हम इसे पीछे से इसका जो बैक पैनल खोल लेते हैं, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर आपको दो बैटरी इंसेट करना पड़ेगा, ट्रिपल अ का और रिचार्जेबल बैटरी मिल जाता है पैना सोनी के तरफ से, तो यहां पर दो बैटरी आपको यहां लगाना पड़ेगा, जी हां, तो चलिए हम यह बैक पैनल को अभी बंद करके इस फोन को साइड में रखते हैं और देखते हैं कि बाक्स कॉंटेंट में हमें क्या मिलता है, जी हां, तो यहां पर इसकी भी दोस्तों फिनिसिंग और बिल्ट क्वाल्टी बहुत ही बढ़ीया है जैसा कि आप देख सकतai हैं तो चलिए हम ये फोन को यहाँ पर स्टैंड कर लेते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये फोन यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से आ जाता है जी आँ तो छलिए यह जो डॉक सिस्टेम है इससे भी हम साइड में रख दिते हैं डॉक चारिजर और देखते हैं कि बॉक्स में हमें क्या मिलता है दो स्थो यहाँ पर आपको मिल जाता है एड़ेप्टर वायर जी हां यह हमारा फोन का एड़ेप्टर है और यह पर आप देख सकते हैं डॉक के नीचे में यहाँ पर हमें से लगाना पड़ेगा तो मैं आपको बता देता हूं और यह जो वायर है दोस्तो 1 मिलता है तो दोस्तों यहां पर हमें यह वायर मिल जाता है यह आर जे इलेवन वायर कनेक्टर और यह फोन के साथ में आपको इजली मिल जाता है और किसी भी फोन के साथ में यह आजकल मिल जाता है तो कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है और इसे भी हम साइड में रख देते है और जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों यहां बॉक्स में हमें यह दो बैटरी मिल जाता है पैना सोनी का और यहां पर आप देख सकते हैं 550 एमेज की बैटरी यहां पर आपको मिल जाती है 550 एमेज की और यह दोनों बैटरी पैना सोनी की तरफ से आता है तो इसे भी हम में रख लेते हैं तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि बॉक्स कॉंटेंट में हमें यहां पर यह सारी चीजें मिल जाती हैं जी हां यहां पर आप देख सकते हैं हमें फोन मिल जाता है और यह डॉक चार्जर मिल जाता है यह एड़ेप्टर मिल जाता है यह आरजे के अंदर में box content के अंदर में आपको मिलता है जी हां तो चलिए मैं इसे फटा-फट आपको connect करके दिखाता हूँ कि ये काम कैसे करता है जी हां तो चलिए अब जो ये adapter है हम इसे open कर लेते हैं और इसे हमें जो है सो आप देख सकते हैं ये जो dock charger है हमें यहां पर इसे insert करना है तो यहां आप pin देख रहे हैं तो चलिए हम इसे यहां insert कर लेते हैं तो ये अच्छी ते insert हो गया है अब दोस्तों ये जो RJ11 wire है जैसा कि आप देख सकते हैं इसे भी हम open कर लेते हैं इसे भी हमें यहां पर insert कर लेना है dock के पीछे में ये जो charger dock है तो जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत easy से मैंने इसे insert कर लिया और ये जो दोस्तों adapter है अब हम इसे charge में लगा देते हैं जी हां तो चलिए हम इसे charge में लगा देते हैं तो दोस्तों हमने अपना adapter charge में लगा लिया है और अब आप देख सकते हैं यह जो phone है जो मैंने चालू किया था अब मैं इसे यहां पर जैसे ही रखता हूं तो आप देख सकते हैं कि yellow color का या orange color का light य अब एक मैं लें मैंने इंशर्ट कर लेते हैं और दोस्तों चैलिये किसी को फों लगा लेते हैं और देखते हैं कि यहां इसकी वाइस क्वालिटी कैसी है दोस्तों हेलो महज जी सुमी चला गया क्या अच्छा ठीक है ओके बाई तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि यहां जो इसका कॉल क्वालिटी है और जो स्पीकर जो मैंने ऑन किया इसका जो वाइस क्वालिटी है बढ़िया हैं तो मेरे ख्याल से ये वाला जी मॉडल है पेनी स्थमीक का ये ले सकते हैं तो मैं इसकेन हमारा अंबोक्सिंग Caro करके बताया कि आप में आपको क्या मिलता है और यह फोन कैसा है दोस्तों अगर आप एक लैन लाइन फोन अपके घर में रखते हैं और अगर आप कोई यह फोन अभी मिल रहा है तो आप इसे अमेजन पर ले सकते हैं मैं उसके लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जी हां तो दोस्तों मेरे हिसाब से यह फोन बहुत ही अच्छा है तो बस दोस्तों वीडियो में इतना ही आसा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और दोस्तों अच्छा लगा होगा तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों बेल आइकून को दवा दीजिए ताकि आपको आने वाले डोटिफिकेशन चैनल नहीं मिल जाजी है तो मैं परीतों इंसानी साइनिंग ओफ